नमस्कार दोस्तों, कुंडली में यदि कन्या राशि में शुक्र होगा तो उस व्यक्ति का जो रिलेशनशिप है या फिर जो प्रेम है वो किस प्रकार का होगा, इस विषय पर चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। शुक्र जो ग्रह है वो काफी महत्वपूर्ण ग्रह माना जाता है, क्योंकि शुक्र ग्रह से काम भावना, वैवाहिक जीवन या फिर अधिभौतिक सुख या फिर व्यक्ति जो है उसका जो रहन सहन है, लाइफस्टाइल है, वो किस प्रकार की होगी, इस विषय पर जो भी बातें हैं वो देखी जाती है। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि किस तरह से आप जान सकते हो कि किसी भी कुंडली में कन्या राशि का शुक्र है भी या नहीं। किसी भी कुंडली के बारे में अगर देखा जाए तो सबसे पहले जो जन्म तारीख है वो सबसे महत्वपूर्ण होती है। तो जन्म तारीख के आधार पर ये जान सकते हो। तो कोई भी जो एस्ट्रोलॉजिकल ऐप होता है उसमें यदि आप जन्म तारीख लिखते हो और जन्म का समय दिन का कोई भी आप लेते हो और जो जन्म का स्थान है वो उस व्यक्ति का अगर लेते हो तो जो कुंडली आती है उस कुंडली में छह नंबर का अंक जहां पर रहता है, जो कि कन्या राशि का कन्या राशि डिनोट करता है, तो छह नंबर नंबर के अंक में यदि या फिर छह नंबर जहां पर भी है उस खाने में यदि शुक्र है तो वह जो कुंडली है वह कन्या राशि, उस कुंडली में जो शुक्र है वो कन्या राशि का शुक्र माना जाता है। तो यह जो हम वीडियो बना रहे हैं वो इसी से ज्यादा संलग्न है। तो सबसे पहले हम कन्या राशि के शुक्र के बारे में अगर देखा जाए तो कन्या राशि के बारे में अगर देखा जाए तो कन्या जो राशि है वह छठे नंबर पर आने वाली राशि है, बुध की राशि है और इस राशि का जो तत्व है वो पृथ्वी तत्व है। नॉर्मली देखा जाता है कि जो कन्या राशि है वो काफी ज्यादा इंटेलेक्ट होती है, चिकित्सक होती है, हर एक मामले में कब, क्यों, कहाँ, कैसे, इस प्रकार के बहुत सारे प्रश्न काफी ज्यादा क्यूरियस यह राशि देखी जा सकती है। उसी प्रकार प्रैक्टिकल भी होती है। इनकी जो सोच या फिर समझ होती है वो काफी अच्छी देखी जा सकती है। डिप्लोमेसी इनमें काफी अच्छी देखी जा सकती है। कोई भी काम करना है तो काफी इन डेप्थ ये सोचती है। इसी वजह से कभी-कभी निर्णय नहीं ले पाती, लेकिन बहुत ही ज्यादा चौकस रहती है, बहुत ही ज्यादा अलर्ट रहती है। मतलब नॉर्मली कन्या राशि का कन्या राशि जो है वह फंसती काफी कम है, तो अलर्ट होने के कारण यह बात इनमें देखी जा सकती है। और शुक्र के बारे में अगर कहा जाए तो जैसे मैंने शुरुआत में कहा, शुक्र जो ग्रह है वो अधिभौतिक सुख का कारक है। आपके जीवन में जो भी अधिभौतिक सुख है उसका जो अट्रैक्शन है वो सामान्य रूप से शुक्र से देखा जा सकता है। अब यह अधिभौतिक जो सुख है वो आ, मतलब ज्वेलरी से लेकर हो सकता है, सोना चांदी या फिर परफ्यूम से लेकर हो सकता है, लाइफस्टाइल से लेकर हो सकता है, गाड़ी से लेकर हो सकता है, या फिर नींद भी इसमें आती है। तो शुक्र के जो कारक भाव है काफी ज्यादा है। काम भावना के प्रति काम भावना भी शुक्र से देखी जा सकती है। उसी प्रकार वैवाहिक जीवन और जो रिलेशनशिप का मामला है वो मुख्य रूप से शुक्र से देखा जा सकता है। तो यह जो शुक्र ग्रह है, यह शुक्र ग्रह यदि कन्या राशि में होगा तो आपको वो ये जो बात है वो थोड़ी बहुत समझ में आ जाएगी कि जिस भी कुंडली में कन्या राशि का जो शुक्र होता है वो काफी ज्यादा चिकित्सक देखा जा सकता है। इनकी जो लाइफस्टाइल होती है वो काफी ज्यादा अच्छी देखी जा, देखी जा सकती है। अच्छी मतलब बहुत ज्यादा जिसे हम कहते हैं कि बहुत ज्यादा पैसे वाली या फिर महंगी लाइफस्टाइल नहीं देखी जा सकती, लेकिन क्लीन एंड नीटनेस इनमें, सोबरनेस इनमें काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। उसी प्रकार ऐसे जो व्यक्ति होते हैं काफ़ी ज़्यादा इमोशनल देखे जा सकते हैं। अब यहाँ पर एक बात है कि जब भी यह व्यक्ति रिलेशनशिप के मामले में सोचते हैं तो बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो जाते हैं, मतलब रिलेशनशिप में आना है नहीं आना है इसी विचार पर रहते हैं। कई दफ़ा इनके मन में होता है कि रिलेशनशिप में आ जाए, लेकिन वो किस तरह से आ जाए, उसके बाकी के जो परिणाम है वो किस प्रकार के होंगे, उसी विषय विषय पर बहुत ज़्यादा सोचते हैं। तो जो बिंदास जो बात होती है वो इस राशि में रिलेशनशिप के मामले में देखी नहीं जाती। अब यही जो बात है विवाह के मामले में भी देखी जाती है, थोड़े से कंफ्यूज ये देखे जा सकते हैं। तो रिलेशनशिप के मामले में मैंने जैसे कहा कि ये जब भी रिलेशनशिप में आते हैं तो पूरी तरह सामने वाले जो व्यक्ति होते हैं उस पर विश्वास नहीं करते। तो नॉर्मली यह भी देखा जाता है कि सामने वाला भी व्यक्ति जो है वो समझ नहीं पाता कि इस जो जो व्यक्ति है वो पूर्ण रूप से या फिर इनका जो डेडिकेशन है वो रिलेशनशिप में है या नहीं। तो इसी वजह से कभी कभी इनकी जो रिलेशनशिप है बहुत समय तक नहीं चलती, क्योंकि खुद ही थोड़े से कंफ्यूज देखे जा सकते हैं। अब यहाँ पर यह जो बात है इस पर अगर वो अमल करें, मतलब इनके रिलेशनशिप में जो भी व्यक्ति है उस पर पूरी तरह से अगर विश्वास रखे तो फिर इनकी रिलेशनशिप है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आगे बढ़ सकती है। आप जो भी कन्या राशि के शुक्र इनके रिलेशनशिप के मामले में देखा जाए तो जीवन में मल्टीपल रिलेशनशिप होते हैं या फिर रिलेशनशिप बिल्कुल भी नहीं होते, मतलब चाहने के बाद भी रिलेशनशिप में आना इनको थोड़ा सा कठिन होता है। लेकिन सामने वाले व्यक्ति से हमेशा ये चाहेंगे कि वे भी काफ़ी नीट क्लीन हो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो भी कन्या राशि के शुक्र है वो नॉर्मली जो सामने वाला व्यक्ति यदि इंटेलेक्ट काफ़ी अच्छा हो, उसकी समझ अच्छी हो, उसकी मेच्योरनेस काफ़ी अच्छी हो, उसी प्रकार वो भी व्यक्ति फाइनेंशियल साउंड हो या फिर प्रैक्टिकल, मतलब करीबन उनके तरह ही, तो ही रिलेशनशिप में आते हैं और काफ़ी ज़्यादा चूजी देखे जा सकते हैं। अब यहाँ पर मतलब कन्या राशि में करीबन तीन नक्षत्र नक्षत्र आते हैं, उत्तरा, हस्त और चित्रा। अब यहाँ पर उत्तरा और जो हस्त नक्षत्र में यदि शुक्र है तो वो काफ़ी अच्छा माना जाएगा। मतलब हमने अभी जो भी क्वालिटीज गिनवाए वो सभी क्वालिटीज या फिर गुण ऐसे कुंडली में देखे जा सकते हैं। लेकिन चित्रा नक्षत्र में यदि शुक्र है तो थोड़ा सा तीखा मिजाज इनमें देखा जा सकता है। मतलब जब भी ये रिलेशनशिप में आते हैं तो अपनी हुकूमत थोड़ी सी इनकी इनकी जो हुकूमत है वो थोड़ी देखी जा सकती है और काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव होते हैं। मतलब सामने वाले जो व्यक्ति होते हैं उनसे काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेशन इनके मन में होती है। लेकिन एक बात इनमें बहुत खासी खासी होती है कि इनका जो सौंदर्य होता है वो काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है और थोड़े से तीखे मिजाज होते हैं। इनका जो इंटेलेक्ट है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। इनकी जो वाणी होती है वो थोड़ी तीखी देखी जा सकती है। सूर्य के साथ यदि शुक्र होगा तो बहुत ही ज़्यादा डेलिकेट किस्म के होते हैं। बुध के साथ यदि शुक्र होगा तो काफ़ी अच्छा माना जाएगा। मतलब ऐसे जो व्यक्ति होते हैं, इनका जो इनकी जो इंटेलेक्ट होती है वो काफ़ी अच्छी होती है, इनकी जो वाणी होती है वो काफ़ी अच्छी होती है, इनका जो रिएक्शन होता है वो काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। उसी प्रकार मंगल के साथ यदि शुक्र होगा तो रिलेशनशिप के मामले में ये जो बात है वो ठीक मानी नहीं जाती। रिलेशनशिप इनका काफ़ी अच्छा आगे बढ़ना थोड़ा सा कठिन हो जाता है। बुध गुरु के साथ यदि शुक्र हो शुक्र होगा तो भी काफ़ी अच्छा देखा जा देखा जा सकता है रिलेशनशिप के लिए। ये जो युति है काफ़ी अच्छी मानी जाएगी। यदि शनि के साथ यदि शुक्र होगा तो वो नॉर्मली अच्छा माना नहीं जाता। ऐसे जो व्यक्ति होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल होते हैं और कई हद तक ये थोड़े से सेल्फिश भी होते हैं, मतलब हमेशा चाहेंगे खुद के फायदे के मामले में ज़्यादा सोचते हैं। तो ये बात इनमें थोड़ी देखी जा सकती है। कई दफ़ा यह भी होता है कि शनि के साथ यदि शुक्र होगा तो वो रिलेशनशिप में आना करीबन कठिन हो जाता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो शुक्र यदि कन्या राशि का होगा तो रिलेशनशिप का जो मामला है वो थोड़ा सा कठिन होता है, लेकिन रिलेशनशिप में में आने के बाद इनका जो एक्सपेक्टेशन है वो भी देखे जा सकते हैं। अगर जो एक्सपेक्टेशन सामने वाला जो व्यक्ति है वो यदि फुलफिल करता है तो इनकी जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आगे बढ़ सकती है। सिर्फ एक बात जो मैंने शुरुआत में कही वो फिर से मैं दोहराना चाहूँगा कि ऐसे जो व्यक्ति है वे यदि सामने वाले व्यक्ति पर पूरी तरह से फेथ या फिर ट्रस्ट या फिर विश्वास करते हैं तो ही इनकी जो रिलेशनशिप है वो आगे बढ़ सकती है। आपके इस विषय पर विचार क्या है, आपके अनुभव क्या है, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।